हेलो एवरीवन, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल संध्या kitchen में स्वागत है। आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेके आई हूँ, veg soya keema, जो बहुत ही टेस्टी बनता है और घर में बची हुई सब्जियों को आसानी से आप उसको सोया के साथ मिक्स करके बना सकते हैं, जो बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने आधा किलो सोयाबीन को नमक पानी में बॉयल करके उसका पानी निचोड़ के मैंने उसको मिक्सर में ग्राइंड कर लिया है। मैंने मोटा पीसा है इसको, दरदरा, ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है। और यहाँ मैंने तीन से चार मैंने प्याज को लच्छा कर में कट कर रख लिया है और तीन से चार हरी मिर्ची और लाल मिर्ची है। और यहाँ मैंने एक कप गाजर मैंने बारीक कट करके रख लिया है। एक कप गोभी मैंने बारीक कट करके रखा है और एक कप मैंने शिमला मिर्च बारीक मैंने कट करके रख लिया है। दो टमाटर को मैंने प्यूरी बना के रख लिया है और एक चम्मच साबुत गरम मसाले हैं, जिसमें काली मिर्च, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, दालचीनी। और यहाँ मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट मैंने दो चम्मच बना के तैयार करके रख लिया है। और यहाँ सभी मसाले हैं, जिसमें दो चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच सब्जी मसाला पाउडर, दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आप देगी मिर्च भी ले सकते हैं। यहाँ दो चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और छोला मसाला दो चम्मच और नमक स्वाद अनुसार। अब हम कुकर में तेल डाल के गरम करके उसमें सभी साबुत गरम मसाले डाल के हम भून लेंगे। उसमें प्याज और लाल मिर्च और हरी मिर्ची मिक्स करेंगे और सभी मीडियम फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन होने तक प्याज हम भूनेंगे। प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर के भुन गए। अब मैं इसमें एक प्लेट प्याज निकाल के उसका बारीक पेस्ट बना के हम रख लेंगे और सभी कटी हुई सब्जियों को इसमें हम मिक्स करके मीडियम फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन होने तक सारी सब्जियों को हम भून लेंगे। एक कप गाजर, शिमला मिर्च, गोभी और सभी लगातार चलाते हुए इसको हम भूनेंगे और थोड़ा सा नमक हम मिक्स करेंगे जिससे सब्जियाँ गल भी जाएंगी और अच्छे से सब्जियाँ भून भी जाएंगी। जब तक सब्जियाँ भूनेंगी तब तक हम बारीक पेस्ट प्याज का बना के हम रख लेंगे। सब्जियाँ अच्छे से भून गई हैं। अब मैं इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट मिक्स करूँगी। इससे खुशबू बहुत ही अच्छी आती है और टेस्ट भी सब्जियों का बढ़ जाता है। इसको भी लगातार चलाते हुए हम भून लेंगे। उसके बाद एक कप टमाटर प्यूरी इसमें हम डालेंगे और इसको भी लगातार चला के हम भूनेंगे दो मिनट तक। अब मैं इसमें सभी मसाले मिक्स करूँगी। दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, दो चम्मच सब्जी मसाला पाउडर और छोले मसाला पाउडर और इसमें हम गरम मसाला दो चम्मच मिक्स करेंगे। Veg soya keema है इसलिए मसालों का यूज़ थोड़ा सा ज़्यादा होगा, तभी आपकी सब्जियां बहुत ही टेस्टी और एकदम ढाबा स्टाइल में आपकी सब्जियां एकदम बन के तैयार होंगी, जिस तरह से रेस्टोरेंट या शादी पार्टी में सब्जियां बनाई जाती हैं। बचे हुए मसालों को भी इसमें मिक्स कर देंगे और थोड़ा सा नमक मिक्स करेंगे और लगातार चलाते हुए तीन से चार मिनट हम भुनेंगे मसाले। इसमें दो कप पानी हम मिक्स करेंगे जिससे मसाले और अच्छे से भून जाएंगे।
सब्ज़ियाँ अच्छे से भून गई हैं। अब मैं इसमें दो चम्मच टमाटो सॉस मिक्स करेंगे, दो चम्मच हम सोया सॉस मिक्स करेंगे और इसमें एक चम्मच चिली सॉस भी मिक्स कर सकते हैं आप। टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। एकदम मंचूरियन ग्रेवी आपकी एकदम तैयार होगी। इसमें थोड़ा सा कस्तूरी मेथी मिक्स करेंगे और इसको ढक के दो से तीन मिनट हम पका लेंगे, जैसे मसाले अच्छे से भून जाएँगे। इसमें कस्तूरी मेथी मिक्स करने से बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी आपकी लगती है। और इसमें हम थोड़ा सा मैगी मसाला भी मिक्स करेंगे। और इसमें हम फ्राइड अनियन मैंने उसका पेस्ट बना के रख लिया था, उसको हम मिक्स कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी स्पाइसी आपकी ये सब्ज़ी एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में आसानी से घर पे बन के तैयार हो जाएगी। इसमें मैंने चार कप गर्म पानी मिक्स किया है और इसको मैंने दो से तीन सीटी में पका लिया है मीडियम फ्लेम पे। ये देखिए सब्ज़ी मेरी बन के एकदम तैयार हो गई है। Veg Soya keema आसानी से आप घर पे बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है। तो चलिए इसको हम सर्व करते हैं। इसमें थोड़ी सी कस्तूरी मेथी मिक्स कर देंगे ऊपर से और धनिया पत्ती कस्तूरी मेथी से गार्निश कर देंगे। इसको अब हम सर्व करते हैं। इसको आप पूड़ी पराठे के साथ या लच्छा पराठे के साथ आप खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी लगती है। इसमें हम थोड़ा सा चीज़ भी गार्निश कर देंगे, जिससे सब्जियों का स्वाद और भी टेस्टी हो जाता है। ऊपर से थोड़ा सा चीज़ से आप गार्निश कर दीजिए, बटर डाल दीजिए, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी आपके लगेगा। तो मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, जिससे और भी आगे रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।